सारे किसान बाइन राम राम देशी किसान चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपको रोटी बेलने का नया तरीका दिखाएंगे रोटी को किस प्रकार से बेलते हैं जो यह आप देख रहें रिजैक्ट से है यह तरीका और आपको आज नया तरीका दिखाएंगे किस तरह से करना है किस तरह से बिनाना आप इसको अपने गाउं में जो लकडिया काम करते हैं उससे बनवा सकते हैं आप वीडियो में देखते हैं किस प्रकार से बनाते हैं तो बेलन को त्यार करते हैं दो चकलों को त्यार करवाना है और इसमें एक कपजा को set करना है इस तरह से यह देखो यह कपजा ले लिए और इसमें चार सिक्रूग फिट कर दिये हैं दो उपर दो निच्चे यह इसे open हो जाएगा इस प्रकार से उपन करके दिया हो आई इस प्रकार से उपन हो जाएगा फिर हम इससे टी बनाएंगे जिसमें बेलन को सैट करेंगे इसमें दो सुरा कर दिये बीज से लकड़ी निकाल दी है हैं जिए बेलन को काटेंगे इसको काटते हैं इस परकार से काट दिया स्को साइड से छोल के इसमें चुरा कर दिया है ओर इस पर कार इसको Inside करते हैं देखो कि इसमें नड़ा देखो की यहनेzn लगा दिया इसमें एक कर दो इस्को कर दो इसको कर दिया कर दिया को 6 रच करते हैं दो चकले हैं जो उनके पास दे करते हैं और इसको सैट करते हैं इस प्रकार से उपर निच्छे दो सिक्रू इसमें लगा देते हैं कि डिल मशीन से शुरा कर दिया है और जो यह सिक्रू है कि इनको इसमें डालते हैं और टाइट कर दिये है इस प्रकार से हमने टाइट करने है इस कस्के मैद्व से और यह हमारी जो प्रोटी बेलने की मसीन है जो त्यार हो गई है आप इसको मार्केट से भी ले सकते हैं क्रेब ये डेड़ेट से रुपय का स्पास मिलेगे आपको और जो आपके गाउं में जो लकडिया काम करते हैं अप उनसे भी ये बनवा सकते हैं बहुत इजी तरीका है और इस प्रकार से करती है आप देखो इसको ऐसे रखते हैं और एक बार उपर से दाब देनी है इसको और जो गोल रोटी है जो अराम से इसको बेल देते है यह देखो आप वीडियो में और इसको अपर उठाकर देखो रोटी है जो बिल्कुल गोल बनेगी से जैसे किसी लेडिज ने बनाई हुई है यह देखो आप इस प्रकार से बनती है इसके अंदर बिल्कुल एजी तरीका है आप इसको गाउं में भी त्यार करवा सकते हैं और मार्केट से लोगे तो यह करीब आपको डिड़ सुरुपे के आसपास मिलेगी इसमें कोई ज्यादा मेंगा नहीं ना इसमें कोई ज्यादा इन्वेस्टमेट करनी पड़ती आप इसको चाय तो गरपर भी बना सकते हो और यह देखो इसमें आप बटूरे भी बना सकते अब आपको बटूरों भी दिखाएंगे किस तरह से बनता है और किस तरह से थीता है डिदम के इस्पकार से हम बटूरे यार कर सकते हैं इसके मादों से बहुत इसी तरीका है और मिन्टों कम सेगंड बन जाता है इस प्रकार से हम इसमें बुटूरे भी त्यार कर सकते हैं यह देखो इस प्रकार से बुटूरे बन गए जो किसानवाई साधी सुदा नहीं है उनके लिए तो यह बहुत ही बड़ी आइटम है आप इसको गर ले के आए और अपना पेट पर खाना खाएं आशा करता हूँ आप किसान बाईयों से जो यह मेरी वीडियो है आज आपको पसंद आये होगी ज्यादे से ज्यादा लाइक करें ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें ताकि कोई अन्य किसान भाई भी इस वीडियो को देखकर अपना अर्द विवस्ता को शुदार्स के कोई भी बुखा नैस होए रोटी बनाए इस प्रकार से मिन्टों कम सेक्ड़ों में हो जाता है जिस भाई ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रख्याओ चैनल को सब्सक्र था फिर से जय हिन जय बारत जय किसान जय रियाना जय गव माता की जय हो